एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी eight most important tips to get hundred out of hundred in IGNOU exams. तो इसमें मैं बताऊंगी कैसे आप जो IGNOU के एग्ज़ाम्स होते हैं, जो अगर आपने IGNOU के थ्रू आपको कोई भी एग्ज़ाम देना है, कोई सर्टिफिकेट कोर्स कर रहे हैं, तो आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स कैसे ला सकते हो, इम्प्रूव अपने आप को कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहली जो हमारी टिप है, ये इससे पहले वीडियोज़ में भी मैंने बताई है, आपको क्या करना है, आपको रीड the syllabus. पहले आपको पता होना चाहिए आपका सिलेबस क्या है, ठीक है। सिलेबस आपको पता होगा तो आप उसी हिसाब से प्रिपेयर करोगे, उसी हिसाब से आप देखोगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं वो आप करोगे, तो उससे क्या हो जाएगा, आप ज़्यादा जल्दी सिलेबस कवर कर पाओगे। तो उसके बाद आपको क्या करना है, go through your assignments and previous year questions and find out the repeated questions. उसके बाद आपको अपना असाइनमेंट देखना है, असाइनमेंट को खुद सॉल्व करना है, ठीक है। असाइनमेंट जो आपने खुद सॉल्व करा हुआ होगा वो देखना, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने हैं, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो होंगे पेपर्स वो देखने हैं, वो उधर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो देखने हैं, और जो रिपीटेड क्वेश्चन, आपको कैसे पता चलेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से, आपको देखना है जो रिपीटेड क्वेश्चन जो बार बार आ रहे हैं, हो सकता है अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई वो इस बार भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको उनको टिक देना है, उनको देखना और उनको फिर आपको लर्न करना है और प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद जो है तीसरी टिप वो है make your assignments with full concentration. यानी जो आपके असाइनमेंट्स हैं नहीं, आपको पता होना चाहिए जो IGNOU के एग्जाम्स होते हैं उसमें जो सेवेंटी मार्क्स हैं वो आपके क्वेश्चन पेपर्स के होते हैं, और जो आप जो एग्ज़ाम दिया होता है उसके, और जो थर्टी मार्क्स हैं वो आपके असाइनमेंट्स के होते हैं। तो जितने अच्छे आपके असाइनमेंट्स होंगे ना, उतने अच्छे आपके मार्क्स होंगे। अगर आप तीस मार्क्स चाहते हो, तीस में से ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन आंसर मतलब जो मार्क्स हैं वो चाहते हो कि आपके आएँ, अगर आप अपने अपना अच्छा रिजल्ट चाहते हो तो अपने असाइनमेंट को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना, आपको उसको यूनिक बनाना है, अलग बनाना है। ये नहीं कहीं से भी कॉपी करोगे, वो नहीं करना है, खुद से ट्राई करना है सॉल्व करने का। खुद पढ़ो आप अपने बुक्स, कुछ अगर ये ज़्यादा आपको बल्कि लग रही है IGNOU की किताबें, कुछ और आप देखो, जैसे कि बहुत सारे आजकल गाइड्स आते हैं, वहाँ से देखो, फिर आंसर्स ढूंढो, इंटरनेट पे देखो कुछ आंसर्स वगैरह, वहाँ से सॉल्व करो फिर उन क्वेश्चंस को, और बहुत अच्छे से देखो। आपको पता होना चाहिए कि वो आंसर्स आप क्या लिख रहे हो। तो फिर जब एग्ज़ाम आने वाला होगा, जो असाइनमेंट का रिज़ल्ट आया होगा आपको, फिर उस हिसाब से आपको पता चलेगा आप कहाँ पे हो, कितना आपको आता है। तो फिर आप उनको वापस से प्रैक्टिस करना, हो सकता है वो क्वेश्चंस आपके वापस आ जाएँ। उसके बाद don't over write things. आपको जितना आपको वर्ड लिमिट दिया गया है ना, अगर फिफ्टी वर्ड्स बोला है, फिफ्टी मतलब फोर्टी एट वर्ड्स में ही आप अपना आंसर ख़त्म करो। ये नहीं है कि आप हंड्रेड वर्ड्स में लिखने बैठ के, नहीं, इससे क्या होगा, आपका टाइम भी वेस्ट होगा और एग्जामिनर को भी खामखा अपनी एनर्जी वेस्ट करनी पड़ेगी पूरा आंसर चेक करने के लिए, और उसको ये बात पसंद नहीं आएगी, then हो सकता है वो आपके मार्क्स गुस्से में काट भी दे। तो होता नहीं ऐसा, बट कभी कभार हो ही जाता है, हमें भी गुस्सा आ जाता है जब हमें ज़्यादा काम करना पड़ता है, तो ऐसा हो सकता है। तो आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं लिखनी है, इससे क्या होगा, आप जल्दी जल्दी अपना पेपर भी ख़त्म कर पाओगे और आप टू the point भी लिख पाओगे।
उसके बाद क्या करना है, write to the point and relevant answers. यानी अगर आपको जो क्वेश्चन पूछा है ना वही आंसर, अगर आता है कर दो, नहीं आता है मत करो, क्योंकि बहुत बार जो टीचर्स होते हैं बहुत अच्छे से देखते हैं। अगर आपने एक भी क्वेश्चन इधर उधर का लिख दिया होता है वो फिर उसको समझ आ जाता है कि इस बच्चे ने बाकी वो मतलब चाहे आपने कितना भी अच्छा पेपर किया होगा, उसको अगर एक सवाल गलत लिखा है, अगर एग्जामिनर की उसी पर नज़र पड़ी तो पहला ही वो जो इंप्रेशन बोलते हैं ना, first impression is the last impression, तो हो सकता है कि वो आपके मतलब उसको लगे बाकी भी इसने इधर तुरम खानी की होगी, इधर उधर का ही फेंका होगा, तो वो हो सकता है आपके आंसर मतलब जो आंसर्स है वो अच्छे से चेक ना करे और उसको मतलब आपके कम मार्क्स आ जाएँ। तो आपको टू द पॉइंट लिखना है और रेलिवेंट आंसर्स लिखने हैं, जो आंसर है वैसे ही, मतलब वो नहीं है कि पूरा जो बुक पे है वही आपको कॉपी करना है, नहीं, मतलब जो बुक पे है वो आपको समझना है, फिर आपको खुद से जितने जो आपको समझ आया है वो आपको लिखना है। उसके बाद write your answers point wise, तो जो आपके आंसर्स हैं ना वो आप पॉइंट वाइज लिखो। अगर आप जैसे कि बीए कर रहे हैं, बीएजी कर रहे हैं या कोई भी कोर्स कर रहे हैं IGNOU से, ज़्यादातर जो आर्ट्स का जो आर्ट्स के बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं उनको मैं ये सजेस्ट करूँगी, वैसे बाकी भी उनको तो ज़्यादा एम सी क्यूज़ होते हैं, बट हम जो है मतलब जो आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स हैं हमें बहुत लिखना होता है। तो अगर आप पॉइंट वाइज लिखते हो ना, वो टीचर्स एग्जामिनर को बहुत अच्छा लगता है और टीचर्स को अच्छा लगता है जब उसको सामने ही दिखा दिखता है कि बच्चे ने क्या लिखा है। और पॉइंट आप भी देखो, जब आपने कोई किताब पढ़ते हो अगर उसमें पैराग्राफ लिखा होता है आपको कितनी इरिटेशन होती है, आप बोलते हो ये पूरा पैराग्राफ में कैसे पढ़ूंगा जो बहुत टाइम लगेगा। वहीं अगर वो पॉइंट्स में होता है आपको पॉइंट्स देखते हो और आपको वो रट जाते हैं, आपको याद हो जाते हैं। तो आपको सेम ये स्ट्रैटेजी अपनानी है, आपको अपने आंसर्स को पॉइंट वाइज लिखना है। उसके बाद आपको जो आपकी प्रेजेंटेशन है, पेपर प्रेजेंटेशन, वो नीट एंड क्लीन रखनी है, साफ साफ लिखना है। ये नहीं है छोटा, ना ही ज़्यादा छोटा लिखना है ना ही ज़्यादा मोटा लिखना है, बड़ा बड़ा लिखना है, आपको मीडियम साइज़ का लिखना है। और अपने जब आप आंसर एक जो आपका जैसे चार मार्क्स का आंसर होगा ना वो आप एक पेज पे लिखोगे, वैसे ही जो आपका आ, फिर उसको लास्ट में जब अगर आपके पास टाइम हुआ तो लाइन डाल देना वहाँ पे लास्ट में, ताकि एग्जामिनर को लगे कि आंसर यहीं पे ख़त्म हो गया। वैसे अगर छः मार्क्स का सवाल हुआ वो आप डेढ़ दो पेजेस पे लिखोगे और लास्ट में उसको लाइन मार खींचोगे ताकि एग्जामिनर को समझ आ जाए। तो ऐसे आपको रखना है, अपनी प्रेजेंटेशन अच्छी रखनी है। उसके बाद आपको जितना हो सकता है एग्जाम्पल्स देनी है, give examples as much as you can, यानी जितने एग्जाम्पल जो भी आप कुछ पढ़ते हो ना, कोशिश करो इंटरनेट खोलो और एग्जाम्पल्स देख लो कहीं पे, या एग्जाम्पल्स अपने माइंड में बनाने की कोशिश करो, क्योंकि एग्जामिनर को जैसे कुछ चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, जैसे ऑथर का नाम अगर आपको पता होगा, अगर आपको डेट्स कुछ याद होंगी और आपको किस ऑथर ने क्या बोला है, थॉट्स, कोट्स वगैरह और एग्जाम्पल्स, ये ऑथर इस टाइप की डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता था, ये ऑथर ये था, इसने ये किया था, या ये ऐसी डेमोक्रेसी ये होती है, या डेमोक्रेसी जो है उसकी दो एग्जाम्पल्स है, डायरेक्ट है, इनडायरेक्ट है, फिर ये ये ऐसे होती है, इसमें ये होता है, जैसे हमारा इंडिया है यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। ऐसे EXAMPLESASSIGNMENTS आप दोगे आपका आंसर बहुत अच्छा बाकियों से यूनिक बनेगा, बहुत अच्छा लगेगा एग्जामिनर को और वो आपको एक मार्क्स ज़्यादा ही, एक या दो मार्क्स ज़्यादा ही दे सकता है।
और इसी के साथ हमारा जो ये वीडियो है मैं यहीं पे ख़त्म करूँगी। और अगर आप चाहते हो कुछ और टिप्स आपको मैं दूँ या कुछ और किसी टॉपिक पे बनाऊँ वीडियो, तो आप प्लीज़ मुझे सजेस्ट कर दीजिएगा। Thank you.